जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका। आज के इस वीडियो में railway RPF एग्जाम से रिलेटेड जीके एंड जनरल अवेयरनेस के टॉप 50 एमसीक्यू करेंगे। पहला सवाल देखिएगा कि भारत के उच्चतम न्यायालय, भारत के सुप्रीम कोर्ट को, ठीक है, केंद्र और राज्यों के बीच विवाद का निपटारा करने की शक्ति किसके अंतर्गत आती है? देखिए, भारत के उच्चतम न्यायालय को केंद्र और राज्यों के बीच विवाद का निपटारा करना है तो ये जो शक्ति होती है वो किसके अंतर्गत आती है? तो ऑप्शन है मौलिक अधिकारिता, संवैधानिक अधिकारिता, परामर्श अधिकारिता या फिर अपील अधिकारिता। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मौलिक अधिकारिता के अंतर्गत आता है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिएगा कि राज्यपाल मंत्री परिषद की सलाह पर कब काम करते हैं। देखिए, जो राज्यपाल होते हैं वो मंत्री परिषद की सलाह पर कब काम करेंगे? तो ऑप्शन है कि विधानसभा को भंग करते समय, बी राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति करते समय, या फिर राज्य में राष्ट्रपति शासन के लिए सिफारिश करते समय, या फिर किसी विधेयक को पुनर्विचार करने के लिए लौटाते समय। तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विधानसभा को भंग करते समय, ठीक है। राज्यपाल मंत्री परिषद की सलाह पर विधानसभा को भंग करते समय काम करेंगे। अगला सवाल है, सूर्य में ऊष्मा और प्रकाश किसके द्वारा उत्पन्न होते हैं? देखिए, सूर्य में ऊष्मा और प्रकाश जो होता है, आपके ऑप्शन है न्यूक्लियर अभिक्रिया, आयनीय अभिक्रिया, जैविक अभिक्रिया या फिर रासायनिक अभिक्रिया। किसके द्वारा उत्पन्न होते हैं? तो राइट आंसर है न्यूक्लियर अभिक्रिया के द्वारा सूर्य में ऊष्मा और प्रकाश उत्पन्न होते हैं। एक प्राकृतिक परिघटना जो प्रदूषण के कारण हानिकारक बन जाती है वह है, ऑप्शन है कि वैश्विक तापन, पारिस्थितिकीय संतुलन या फिर पादप गृह प्रभाव या फिर मरुस्थल। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका पादप गृह प्रभाव, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, अब घटकों में शामिल है, ऑप्शन है बैक्टीरिया, फंगी, बैक्टीरिया और फंगी दोनों ही, या फिर जंतु। अपघटक में कौन शामिल होता है? तो बैक्टीरिया और फंगी ये दोनों ही क्या होते हैं, वो आपका अपघटक में शामिल होते हैं, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, प्रकाश भीरुता किसकी कमी के कारण होती है? देखिए, प्रकाश भीरुता जो होता है ये आपका ऑप्शन है vitamin B one, vitamin B two, vitamin B four या फिर विटामिन बी सिक्स। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका विटामिन बी टू। प्रकाश भीरुता जो होता है ये आपका विटामिन बी टू की कमी के कारण होती है। अगला सवाल देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र विद्युत उत्पादित करता है? देखिए, कौन सा यंत्र है जो कि विद्युत उत्पादित करता है? ऑप्शन है कि डायनेमो, विश्लेषण, धारामापी, संचारी या फिर विद्युत अभिलेख। तो राइट आंसर हो जाएगा डायनेमो। डायनेमो जो होता है ये आपका विद्युत उत्पादित करता है, ठीक है। अगला सवाल है, भ्रमण का मुख्य कारण है, ऑप्शन है तनाव, पवन, ज्वारीय सक्रियता या फिर गुरुत्वीय बल। तो राइट आंसर है तनाव, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल है, तमिलनाडु में स्थित थर्मल पावर प्लांट यह है कुंदा, रामागुंडम, पायकारा, नेवली। कहाँ है? तो ये नेवली में स्थित है, ठीक है, नेवली में है। तमिलनाडु में स्थित जो थर्मल पावर प्लांट है ये नेवली में स्थित है। अगला सवाल देखिएगा, किस राज्य में वनों का सर्वोच्च प्रतिशत है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश या फिर असम। कौन सा राज्य है जहां पर वनों का सर्वोच्च प्रतिशत है? तो राइट आंसर है मिजोरम में, ठीक है, मिजोरम में सर्वाधिक वनों का प्रतिशत है। धर्म के बारे में यह किसने कहा था कि यह जनता की अफीम है? कौन व्यक्ति था जिसने कहा था कि धर्म के बारे में यह जनता की अफीम है? धर्म को क्या कहा था कि जनता की अफीम है, ठीक है। ऑप्शन है कि हिटलर, स्टालिन, लेनिन या फिर मार्क्स। किसने कहा था? तो राइट आंसर हो जाएगा मार्क्स ने कहा था, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस चीर प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री ने आर्थिक विकास का व्यवस्थित सिद्धांत दिया? ऑप्शन है T R Allers, David Ricardo, Adam Smith या फिर जे एस मिल। तो राइट आंसर है एडम स्मिथ ने, ठीक है। एडम स्मिथ प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री थे जिन्होंने आर्थिक विकास का व्यवस्थित सिद्धांत दिया था। अगला सवाल देखिएगा, पूंजीगत वस्तु उन वस्तुओं को कहा जाता है जो, देखिए पूंजीगत वस्तु उन वस्तुओं को कहा जाता है जो कि वस्तुओं के और अधिक उत्पादन में सहायता करते हैं, ठीक है। अगला सवाल है, किसी अर्थशास्त्री की वृद्धि की दर किसके संदर्भ में मापी जाती है? देखिए किसी अर्थशास्त्री की जो वृद्धि की दर होती है, ठीक है, ऑप्शन है कि प्रति व्यक्ति आय, औद्योगिक विकास, गरीबी रेखा से ऊपर उठाए गए व्यक्तियों की संख्या या फिर राष्ट्रीय आय। तो राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय आय, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। किसी अर्थशास्त्री की वृद्धि की दर राष्ट्रीय आय के संदर्भ में मापी जाती है। अगला सवाल देखिएगा, कंप्यूटर नेटवर्क शब्दावली में वैन किसका सूचक है? ऑप्शन है world area network, wide area network या वाइड एरिया नेट या फिर वायरलेस एरिया नेटवर्क। तो राइट आंसर हो जाएगा wide area network. Computer network शब्दावली में वैन जो होता है ये वाइड एरिया नेटवर्क का सूचक है। अगला सवाल है, अशोक किस राजवंश के राजा थे? ऑप्शन है प्रद्योत, हर्यक, मौर्य या फिर नंद। किस वंश के राजा थे? तो मौर्य वंश के शासक थे। अशोक किस राजवंश के राजा थे? मौर्य वंश के, ठीक है। अगला स-, अगला सवाल है, मराठा साम्राज्य का दूसरा संस्थापक किसे माना जाता है? देखिए मराठा साम्राज्य का जो दूसरा संस्थापक है ये बाजीराव को माना जाता है। किसको? बाजीराव को। अगला सवाल देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन से विषय संघ सूची के भाग हैं? ऑप्शन है बैंकिंग, कृषि, पुलिस या फिर सार्वजनिक स्वास्थ्य। इसमें से कौन सा जो विषय है वो संघ सूची का भाग है? तो राइट आंसर हो जाएगा, देखिए जो बैंकिंग होता है, ठीक है, बैंकिंग ये आपका संघ सूची का भाग है। इसके अलावा जो कृषि होता है, पुलिस होता है और सार्वजनिक स्वास्थ्य होता है, ये क्या है? ये राज्य सूची के भाग है, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? ऑप्शन है शेख अब्दुल्ला, मणिलाल गांधी, खान अब्दुल गफ्फार खान, गोपाल कृष्ण गोखले। किसे कहा जाता है? खान अब्दुल गफ्फार खान को सीमांत गांधी कहा जाता है। खान अब्दुल गफ्फार खान, इसे सीमांत गांधी कहा जाता है। अगला सवाल है, वुड का डिस्पैच किसके बारे में था? ऑप्शन है उद्योग, सेना, कृषि या फिर शिक्षा। देखिए वुड का जो डिस्पैच है ये शिक्षा के बारे में, किसके बारे में? शिक्षा। अगला सवाल देखिएगा, राज्यसभा का सदस्य होने के लिए किसी भी व्यक्ति की उम्र कम से कम खाली स्थान वर्ष होनी चाहिए। देखिए राज्यसभा का सदस्य आपको बनना है, ठीक है, तो आपकी उम्र कितनी होनी चाहिए? मिनिमम तीस वर्ष होनी चाहिए आपको, ठीक है। कितना वर्ष होना चाहिए? तीस वर्ष होना चाहिए, और पागल व दिवालिया नहीं होना चाहिए। और याद रखिएगा कि लोकसभा, ठीक है, यदि पूछ लेगा कि लोकसभा के लिए कितना होना चाहिए तो लोकसभा के लिए आपका पच्चीस साल। कितना? पच्चीस साल। अगला सवाल देखिएगा, पृथ्वी को खाली स्थान के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन है ऑरेंज ग्रह, हरा ग्रह, नीला ग्रह, पीला ग्रह। किस नाम से जाना जाता है पृथ्वी को? तो राइट आंसर है नीला ग्रह का। नीला ग्रह के नाम से जाना जाता है पृथ्वी को। ऊपर से देखिएगा कभी आसमान में जाके नीला दिखेगा। ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? देखिए ब्रह्मपुत्र नदी गए होंगे आप लोग तो देखे होंगे कि वहां पर जो है ऑप्शन है कानपुर, श्रीनगर, डिब्रूगढ़, लखनऊ। डिब्रूगढ़ स्थित है। कौन सा शहर स्थित है? डिब्रूगढ़। ब्रह्म ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर डिब्रूगढ़ इस शहर स्थित है। अगला सवाल है, भारत की सबसे लंबी रेल सुरंग कौन सी है? कबुर्दे, नाथुवाड़ी, पीर पंजाल या फिर टाइक। तो राइट आंसर पीर पर पीर पंजाल। ये जो पीर पंजाल है ये भारत की सबसे बड़ी रेल सुरंग है, ठीक है। अगला सवाल देखिए, कुटीर ज्योति योजना किससे संबंधित है? देखिए जो कुटीर ज्योति योजना था ये आपका गरीबी रेखा से निचले स्तर के ग्रामीण परिवारों को बिजली देना से संबंधित है। गरीबी रेखा से निचले स्तर के ग्रामीण परिवारों को बिजली देना से संबंधित है कुटीर ज्योति योजना। कुटीर मतलब क्या समझते हैं? छोटा सा जो झोपड़ी होता है, ठीक है, उसे क्या कहते हैं? कुटीर। अगला देखिएगा, घूर्णन करने वाली वस्तु पर लगाए गए एक बड़े बल का परिणाम बड़े खाली स्थान में होता है। द्रव्यमान, बल आघूर्ण, घूर्णन की दूरी या फिर द्रव्यमान का केंद्र। तो राइट आंसर हो जाएगा बल आघूर्ण। इसमें बल आघूर्ण। अगला सवाल है, वायु दाब को मापने के यंत्र को खाली स्थान कहते हैं। देखिए वायु दाब, इसको मापने का जो यंत्र होता है, ऑप्शन है एनीमोमीटर, बैरोमीटर, हाइग्रोमीटर या फिर थर्मामीटर। क्या कहते हैं? तो बैरोमीटर कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। वायु दाब को मापने का जो यंत्र होता है उसको बैरोमीटर कहा जाता है, ठीक है, माप कर देखिएगा कभी बैरोमीटर मिले तो। अगला सवाल है, ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? ऑक्सीजन आप जो सांस ले रहे हैं, ठीक है, इसकी खोज किसने की थी बताओ? इसकी भी खोज करने लग गए अब। कॉर्ल सीले, हुक, हिंजनबर्ग या फिर विलियम्स। किसने किया था? कॉर्ल सीले ने। कॉर्ल सीले जो थे इन्होंने ऑक्सीजन की खोज की थी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रभावी अग्निशामक है? ऑप्शन है आर्गन, हेलेंस, हेलोजन या फिर हीलियम। कौन सा है? तो हेलेंस। हेलेंस जो है ये आपका प्रभावी अग्निशामक है। नेक्स्ट है, दूध में पाया जाने वाला मुख्य प्रोटीन कौन सा है? दूध देखे होंगे, दूध में पाया जाने वाला मुख्य प्रोटीन कौन सा होता है? ऑप्शन है एल्बुमिन, ग्लोब्यूमिन, ग्लोबिन या फिर केसिन। पीते तो सब लोग होंगे लेकिन पता किसी किसी को नहीं होगा कि कौन सा प्रोटीन है, ठीक है। तो दूध जो होता है इसमें पाया जाने वाला मुख्य प्रोटीन जो होता है, ठीक है, ये क्या होता है? केसिन होता है। कौन सा प्रोटीन पाया जाता है इसमें? केसिन प्रोटीन पाया जाता है। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जल में घुलने वाला विटामिन है? जल में घुलने वाला, ठीक है, ए, सी, के या फिर डी। तो विटामिन सी जो होता है ये आपका जल में घुल जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, मायोपिया आंखों का दोष है जिसे खाली स्थान भी कहा जाता है। देखिए मायोपिया आंखों का दोष है जिसे ऑप्शन है कि दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, एस्टिग्मेटिज्म या फिर रतौंधी। तो राइट आंसर है निकट दृष्टि दोष। मायोपिया आंख का दोष है, ठीक है, जिसे निकट दृष्टि दोष कहा जाता है। अगला सवाल देखिएगा, रेशम के कीड़े किन पर पलते हैं? ऑप्शन है कि तुलसी के पत्ते पर, करी के पत्ते पर, गुलाब के पत्ते पर या फिर मलबरी के पत्ते पर। तो राइट आंसर है मलबरी के पत्ते। जो रेशम के कीड़े होते हैं, देखिए होंगे आप लोग, ठीक है, ये किसमें पत, कि, किस पर पलते हैं? तो मल, मलबरी के जो पत्ते होते हैं, ठीक है, इस पर इस पर पलते हैं रेशम के कीड़े। कितने गीगाबाइट एक पेटाबाइट के बराबर है? <laughs> बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है कि कितना गीगाबाइट जो होता है वो एक पेटाबाइट के बराबर है। ऑप्शन है दो सौ छप्पन, पाँच सौ बारह, एक हज़ार चौबीस, एक हज़ार चौबीस। तो राइट आंसर हो जाएगा, देखिए एक हज़ार चौबीस इंटू एक हज़ार चौबीस होता है, ठीक है, इसका क्या हो जाएगा एक हज़ार चौबीस इंटू एक हज़ार चौबीस। कितने गीगाबाइट एक पेटाबाइट के बराबर होता है? तो एक हज़ार चौबीस इंटू एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट जो होता है वो एक पेटाबाइट के बराबर होता है, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, प्लेइंग इट माई वे नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है Sachin Tendulkar, V V S Laxman, Sourav Ganguly या फिर चेतन तेंदुलकर। कौन है? तो Sachin Tendulkar, option number A. Cricket खेलते होंगे तो आपको पता ही होगा कि प्लेइंग इट माई, क्रिकेट के नाम से ही समझ में आ रहा है, प्लेइंग मतलब क्रिकेट ही, ठीक है। इट माई वे नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो सचिन तेंदुलकर जी। अगला सवाल देखिए, ओणम एक पारंपरिक हिंदू त्यौहार है जो खाली स्थान में मनाया जाता है। आंध्र प्रदेश, केरल, तमिलनाडु या फिर कर्नाटक। कहाँ मनाया जाता है ओणम? तो राइट आंसर हो जाएगा केरल। कौन कौन से भैया? केरल से। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आपको railway RPF एग्जाम के लिए सबसे बेस्ट बुक चाहिए तो मैं आपको रेफर करूंगा चक्षु पब्लिकेशन का सामान्य अध्ययन का बुक, जिसमें आपको चैप्टर वाइज सॉल्वेट पेपर मिलते हैं। इसके अलावा 6900 से भी ज़्यादा इसमें आपको एमसीक्यू मिलेंगे। इसके साथ ही चक्षु का railway RPF का गाइड और प्रैक्टिस सेट भी आता है। साथ ही चैप्टर वाइज मैथ्स और रीजनिंग भी आती है, जिसे लेकर आप अपनी तैयारी को और मजबूत कर सकते हैं। इस बुक का लिंक आपको वीडियो के DRISCRIPTION पर मिल जाएगा, आप वहां से बाई कर सकते हैं। अब आगे
अगला सवाल देखिएगा, मोनालिसा को खाली स्थान पर पेंट किया गया था। देखिए मोनालिसा का ये जो पेंटिंग है बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली है, आगे मैं बताऊंगा आपको। ये जो पेंटिंग था, ऑप्शन है पत्थर, लकड़ी, कागज या फिर धातु की चादर। किसमें पेंट किया गया था? तो इसको किया गया था लकड़ी में पेंटिंग किया गया था, ठीक है।
आइए इसके बारे में देखते हैं। देखिए वर्तमान में देखिएगा यदि आप लोग इसका प्राइस तो पाँच हज़ार एक सौ उनसठ करोड़ रुपए इसका वर्तमान में प्राइस है। वही उन्नीस सौ बासठ में सोच कर देखो कि उन्नीस सौ बासठ में ये कितना था, पचहत्तर करोड़ रुपया उन्नीस सौ बासठ में इसका प्राइस था। वर्तमान में कितना हो गया है, पाँच हज़ार एक सौ उनसठ करोड़ रुपए। अगला सवाल देखिएगा, जलियांवाला बाग हत्याकांड से कौन सा ब्रिगेडियर संबंध था? Colonel Wellesley, general Harris, general Dyer या फिर आर्थर वेलेजली। तो राइट आंसर हो जाएगा जनरल डायर। ये जो था ये आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित था, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, महाभारत का फारसी में अनुवाद किसने किया था? देखिए जो महाभारत है इसका फारसी में अनुवाद करने वाला व्यक्ति था Badauni, option number C, Badauni ने महाभारत का फारसी में अनुवाद किया था। अगला सवाल है, हड़प्पा के लोग किसकी पूजा करते थे? देखिए जो हड़प्पा वासी थे, ठीक है, ये आपका देवी माँ की पूजा करते थे और पशुपति, कौन पशुपति? तो पशुपति शिव की पूजा करते थे, देवी माँ और पशुपति शिव की पूजा करते थे। अगला सवाल है, गांधी जी ने दांडी मार्च किसके लिए प्रारंभ किया था? ऑप्शन है पूर्ण स्वराज्य, स्वशासन या फिर नमक कर लगाने के प्रति विरोध में उत्तर उत्तरदायी सरकार के लिए। किसके विरोध में किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा नमक कर लगाने के प्रति विरोध में महात्मा गांधी जी ने दांडी मार्च प्रारंभ किया था। अगला सवाल देखिएगा, महबूब गजनी का प्रसिद्ध अंतिम अभियान किसके विरुद्ध था? ऑप्शन है कन्नौज, मथुरा, सोमनाथ या फिर कलिंगराज। तो राइट आंसर है सोमनाथ। महमूद गजनवी भारत में बहुत ही ज़्यादा मंदिर को इसने तोड़ा था, ठीक है, इसका जो अंतिम अभियान था ये सोमनाथ मंदिर के विरुद्ध था। अगला सवाल है, भारत के उपराष्ट्रपति पर अभियोग प्रस्ताव किसके द्वारा लाया जाता है? ऑप्शन है विधान परिषद, विधानसभा, राज्यसभा या फिर लोकसभा। तो राइट आंसर है राज्यसभा, ऑप्शन नंबर सी। भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए नौकरियों में आरक्षण प्रदान किया गया है? ऑप्शन है आर्टिकल 335, आर्टिकल 365, आर्टिकल 375 या फिर आर्टिकल 315। तो राइट आंसर हो जाएगा आर्टिकल 335 में, आर्टिकल 335 में, ठीक है। किस राज्य विधानसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या है? देखिए किस राज्य के जो विधानसभा है उसमें सदस्यों की सर्वाधिक संख्या है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका। तो देखिएगा राइट आंसर होगा वैसे तो उत्तर प्रदेश, आप लोग पता ही होगा, सबसे ज़्यादा विधानसभा सीट भी यही है और सबसे ज़्यादा लोकसभा सीट भी यही है, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पर जो लोकसभा सीट है वो कितना है, तो लोकसभा सीट है यहाँ पर 404। इसके अलावा याद रखिएगा कि महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र में 288 विधानसभा सीट है और पश्चिम बंगाल में कितनी विधानसभा सीट है, तो यहाँ दो विधानसभा सीट है। इसके अलावा जो आंध्र प्रदेश है यहाँ पर 11 विधानसभा सीट है, ठीक है।
आप कौन से राज्य से हैं और आपके यहाँ कितनी विधानसभा सीट है, कमेंट करके बताना। अगला सवाल है, चुनाव के संदर्भ में एस एल यू क्या है? ऑप्शन है single log unit, symbol loading unit, सुरक्षा लॉकिंग यूनिट या फिर निगरानी लॉगिंग इकाई। तो राइट आंसर हो जाएगा सिंबल लोडिंग यूनिट, ठीक है। चुनाव के संदर्भ में जो एस एल यू है ये आपका, इसका मतलब होता है कि सिंबल लोडिंग यूनिट, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, हाल ही में नौसेना प्रमुख का पद किसने ग्रहण किया है? तो देखिए हाल ही में नौसेना का प्रमुख का पद ग्रहण किया गया है किसके द्वारा? एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। नौसेना प्रमुख का पद किसने ग्रहण किया है? तो एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी, ठीक है। इनके बारे में देखेंगे हम लोग। देखिएगा कि एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी को भारतीय नौसेना के अगले प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। वह 26वें नौसेना प्रमुख है, ठीक है, और उन्होंने चीफ एडमिरल आर हरि कुमार का स्थान लिया है। एडमिरल दिनेश वर्तमान में नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख हैं और उनका 40 साल का लंबा कैरियर है। नए नौसेना प्रमुख 30 अप्रैल को अपना पदभार ग्रहण करेंगे। इन्होंने अपना पदभार ग्रहण कर लिया है, ठीक है। अगले सवाल देखिएगा कि किस संशोधन अधिनियम ने भारत में पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना की? कौन सा संशोधन ने? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका तिहत्तरवां संविधान संशोधन ने, ठीक है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन। देखिएगा इसके बारे में कि भारतीय संविधान के अनु आर्टिकल 40 में राज्यों के पंचायतों के गठन का निर्देश दिया गया है। उन्नीस सौ तिरानवे में संविधान में तिहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया था, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे करके पंचायत राज संस्था को संवैधानिक मान्यता दिया गया था। अगला सवाल है, बिंदेश्वर पाठक को मरणोपरांत कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया है? देखिए बिंदेश्वर पाठक को मरणोपरांत, ठीक है, इनको मरणोपरांत प्रांत पुरस्कार मिला है, तो इनको कौन सा पुरस्कार दिया गया है? पद्म विभूषण दिया गया है। कौन सा पुरस्कार मिला है बिंदेश्वर पाठक को मरणोपरांत? तो पद्म विभूषण दिया गया है, ठीक है। देखिएगा ये है आपके डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक जी, ठीक है, इनको अभी जो पुरस्कार दिया जा रहा था उसमें प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। और ये जो है ये इन्होंने Sulabh international social service organisation के फाउंडर रहेंगे, ठीक है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.